बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज किया हमारे सर ने और ज़्यादातर मैं मिलना चाहती थी अपने लोगों से, अपनी महिलाओं से, अपनी मातृशक्ति, अपनी बहनाओं से, बहनें जो भी मेरी बहनें यहाँ पे, मेरी ये फर्स्ट मुलाकात है इनसे। बहुत अच्छा लगा। मेरा सबके लिए मैसेज भी है और मैं बताना भी चाहती हूँ आप मीडिया के थ्रू कि ये उन्नीस का ज़माना नहीं रहा, हम 21वीं सदी में जी रहे हैं।
Audio Jungle.
नमस्कार, आप देख रहे हैं SHIVAM CHANNEL डोडा। आज हमने विजिट किया है जोधपुर के बी पंचायत में, जो एक छोटा सा गांव Kasharan में है। यहाँ पे आज एक अच्छा कैंप आयोजित किया गया, जिसमें आज हमारे जो राकेश जी हैं उन्होंने आज विजिट किया यहाँ पे। तो आज हम इनसे बातचीत करेंगे कि क्योंकि पहले से ये जो महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, जहाँ पे भी कुछ ऐसे अत्याचार होते हैं, कुछ भी ऐसी ट्रेजिडियाँ होती हैं, तो हर वक्त ये आगे रहते हैं, सोशल वर्कर भी हैं। तो हम इनसे आज बातचीत करेंगे कि आज यहाँ पे इनके जो कैंप लगाया है, क्या इसका मकसद था और क्या-क्या इन्होंने आज यहाँ पे इस कैंप में बताया गया। हम सीधा आपको लेके चलते हैं। तो आप देख सकते हैं कि आज यहाँ पे इस कैंप में कितने लोगों ने हिस्सा लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरे लोग यहाँ पे आज इस पंचायत के जमा हुए हैं, जिन्होंने इनके साथ में आज कोऑपरेट किया है। तो हम सीधा इनके पास लेके चलेंगे आज आपको कि आज इनका जो कैंप है, क्या इसका मकसद था और क्या-क्या लोगों को यहाँ पे आज अवेयर किया गया। सर, स्वागत है आपका SHIVAM CHANNEL Doda में।
Thank you, thank you Amarjeet ji.
sir, क्या आज आपने जो यहाँ पे कैंप आयोजित किया गया, क्या इसका मकसद था और क्या-क्या लोगों को आज अवेयर किया इसमें?
सबसे पहले तो आपका धन्यवाद, शुक्रिया अमरजीत जी और SHIVAM CHANNEL डोडा का शुक्रगुजार हूँ मैं कि आप टाइम एंड अगेन जो है आ, मेरा साथ देते हो और इंकरेजमेंट देते हो। तो आज मैं यहाँ दूर दराज इलाका है, ये काशोड़ का इलाका है, Kasharan का इलाका है यहाँ पे। तो इस मकसद से आया कि आज छुट्टी का दिन भी था तो सोचा कि आज छुट्टी को कैश करूँ। तो मैं इन लोगों के बीच में यहाँ पे आया। दूर दराज इलाका है, remote area है। मुझे नहीं लगता है कि कोई एजुकेशन की तरफ से कोई awareness यहाँ पर अभी तक हुई हो। तो आज आप लोगों की इनविटेशन पे मैं यहाँ पे आया। मैं यहाँ पर आज मेरा टॉपिक जो था वो वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर था। जैसे कि आपको पता है कि वुमेन एम्पावरमेंट, खुद इसमें दो लफ्ज़ हैं, वुमेन और एम्पावरमेंट। वुमेन मीन्स हमारी औरतें और उनको एम्पावरमेंट, एम्पावरमेंट मीन्स उनको पावर देना। तो जैसे कि आपको पता है कि हाफ ऑफ the world हमारी जो है पॉपुलेशन वो लेडीज़ की है, लेकिन हमारी लेडीज़ अभी भी डिस्क्रिमिनेशन, डिस्पैरिटी को फेस कर रही हैं। इनको बराबर राइट्स अभी भी नहीं है। अभी भी हमारी, हम लोगों की समाज की मानसिकता जो है एक इनके प्रति जो है तो एक वीक सेक्स, सेक्स मानने की है। तो मेरा मकसद यही था कि यहाँ पर, क्योंकि आप देखते हो कि मैक्सिमम यहाँ पर महिलाएं हैं और महिलाओं में भी जो है एनर्जाइज, मतलब एनर्जी वाली हमारी जो है बहनें हैं यहाँ पर और बच्चे भी हैं यहाँ पर छोटे छोटे। तो मैंने आज इनका यहाँ पर एक अच्छा सेशन लिया। मेरे साथ में यहाँ पर सरपंच पंचायत हल्का हैं, तो वो ये इसलिए यहाँ पर लाया ताकि इनको देखकर, इनके कामों को देखकर, क्योंकि मतलब ये हमेशा सोशल मीडिया में एक्टिव रहते हैं, इनको देखकर ये हमारी बहनें भी इनकरेज फील करें। तो इनको कुछ ये गवर्नमेंट की स्कीम्स और इंडिविजुअल लेवल के ऊपर इनके साथ में क्या क्या एट्रोसिटीज़ होती हैं, अत्याचार होते हैं और इन लोगों ने कैसे उनको फेस करना है और कैसे अपने आप को समाज में जो तो बराबरी लानी है इन लोगों ने, तो वो उस पर ये मेरा में हर जोन में मुझे एबल टीचर्स दिए हैं, मतलब इंटेलिजेंट टीचर्स दिए हैं, इंटेलेक्चुअल की मेरे पास टीम है। बड़े जल्दी हम लोग उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं और एक ग्रुप टीम वर्क के तौर पर हम लोग काम कर रहे हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में जाएंगे, हर डाउन ट्रॉडन एरियाज में जाएंगे, हर कहीं भी remote area में हम लोग जाएंगे और टीम वर्क के तौर पर हम काम करेंगे और कोशिश करेंगे कि हर एक तक awareness हमारी पहुंचे और इसका जो है तो एक फ्रूटफुल रिजल्ट निकले।
तो सर, आज का जो यहाँ पे कैंप हुआ, यहाँ के लोगों को और आम जनता जो है, आपकी तरफ से क्या मैसेज रहेगा उनके लिए?
मेरी तरफ से ये मैसेज रहेगा कि गवर्नमेंट की जितनी भी स्कीम्स हैं उनको आप प्रॉपर तरीके से समझिए और अपने आप को इंफीरियर ना समझिए। आप हम मतलब जो तो मेन स्ट्रीम में आइए, बराबरी का दर्जा समझिए और ये है कि अपने आप को कभी भी वीक महसूस ना करें और इस समाज को तभी हम लोग बदल सकते हैं जब आप लोगों के बीच में ये इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स खत्म होगा। तो मेरा मैसेज यही है कि अपने बच्चों को पढ़ाइए और अपने राइट्स जो हैं, राइट्स की जानकारी को प्राप्त करने की कोशिश करें, क्योंकि गवर्नमेंट बहुत सारी स्कीम्स और कोशिशें कर रही है, तो इस चीज़ को अवेल करना चाहिए। जी।
Thank you sir. तो आपने देखा कि इन्होंने अपना मैसेज यहाँ पे दिया कि जो भी यहाँ पे महिलाएं हैं, जो भी कहीं पे इनका नंबर यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिया जाएगा, तो जो भी इनके साथ राब्ता करेंगे, तो यहाँ के जो सीनियर सिटीजन हम उनसे बात करेंगे कि जो इनके गांव में आज कैंप लगा है, तो क्या उनके बारे में ये बताएँगे? जी, आपका शुभ नाम?
मेरा नाम तेज राम है, फौजी रहने वाला शड़ा का।
जी, आज जो आपके ये गाँव में कैंप लगा, जो राकेश जी ने लगाया, क्या कहना चाहेंगे आप उसके बारे में आज?
ये जो कैंप इन्होंने राकेश जी ने लगाया, ये बहुत अच्छा कैंप लगाया लोगों को होशियार करने के का जो लोग पिछड़े हुए थे, जिनको इस चीज़ के बारे में पता नहीं था और जो जानते थे इन थे कि हम कौन हैं, हमारा क्या हक है और क्या करना चाहिए हमें, इन्होंने इसके बारे में बहुत जानकारी दी और इनका बहुत बहुत शुक्रिया हूँ कि यहाँ आए और सबको इन्होंने आगाह किया।
तो ये थे यहाँ पे
राजकुमार सर।
जी सर, आज आपके गाँव में जो कैंप लगा, क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में आप?
ये बहुत बड़ी एक पहल है <clears throat> जो कि औरतों के जो हक दिलाने की कोशिश कर रहे हैं राकेश साहब सब। इनके ये सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और टीचर भी हैं। ये हमेशा ग्राउंड लेवल पे जाके गरीबों की मदद भी करते हैं। आज इन्होंने हमारे Kasharan जोधपुर में एक विज़िट किया। यहाँ के जो औरतें, औरतों का सीनियर सिटीजन थे, जो गरीब तबके के लोग थे, इन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से उनका अवेयर किया कि इस अगर आपको अवेयर होना है तो उसके लिए एजुकेटेड बनना पड़ेगा। एजुकेटेड जब तक नहीं होंगे तो तब तक आपके राइट आपको नहीं मिलेंगे। इन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से आपको समझाने की कोशिश की और लेडीज़ के जो जितने भी मसले होते हैं, इनको जैसे हिंसा होती है घर में या दहेज प्रथा है या किसी भी तरीके के इनके साथ भेदभाव होते हैं, उनसे इनको अवेयर किया गया कि अगर आपके प्रति कोई ऐसा करता है उसके क्या हक हैं और उनको क्या करना चाहिए।
तो आप अपनी पंचायत में क्या मैसेज रहेगा आपके लोगों?
हमारी पंचायत में यही मैसेज है कि हमेशा अवेयर रहें। आपके पास सोशल मीडिया का ज़माना है, अगर आपके साथ कहीं भी किसी वक्त भी कोई अनहोनी होती है, चाहे वो ससुराल वालों की तरफ से या सोसाइटी की तरफ से है, उसके लिए हम यहाँ पे खड़े हैं। राकेश सर यहाँ पे खड़े हैं और हमारे सरपंच साहब भी यहाँ शिवा के हैं, जो ये भी एक सोशल एक्टिविस्ट हैं और बहुत अच्छे इंसान हैं। इन्होंने भी लोगों के बीच में जाके लोगों की बहुत बड़ी हेल्प की है।
आइए चलते हैं वानी हैंडलूम। खूब से खूबतर बन सकता है आपके घर का अर्शो फर्श। रंगीन दुनिया में घर सजावट बन चुका है जरूरी, क्योंकि आप होंगी आपकी सब मांगे पूरी। क्या करना पड़ता है आपको आराइशी सामान के लिए दूर दूर का दौरा, तो आज हो जाएगा आपका एक ख्वाब भी पूरा, क्योंकि आप डोडा में पेट्रोल पंप और बुलेट शोरूम के साथ में वानी हैंडलूम के नाम से घरेलू आराइशी सामान का चार मंजिला कारखाना खुला है, जो आपको फराहम करेगा बिना दूर गए ही कंबल, तकिए, पर्दे, मखमल, कालीन, अलमारियां, गद्दे, बेड, सोफा, बेडशीट, रबड़ और रिवॉल्विंग कुर्सियों के अलावा घरेलू सभी आराइशी सामान बिल्कुल कम से कम दामों पर। हासिल करने के लिए राब्ता करें nine nine zero six three seven four six six zero, nine nine zero six two three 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 one four.